चीहां वाटसेप के इस अपडेट के बाद अब आप वाटसेप पर सेंड की हुई मैसीजिस को जो है वो बहिए जी एड़िट कर सकते हो या निकिए अगर आप अपने गलती से कोई इलफाज लिख दिया है उसे आप एड़िट करना चाते हो तो भईया जी कर सकते हो अगर आ यहां पर मैं कोई एक चैट को करके दिखाऊगा लाइक भाई जी है लो लिखते हैं ठीक है और मैं सेंड कर देता और यहां पर अपर एक दोर जो है नुमाण ठीक है डबलो डाल के यह चीज लिखते हैं ठीक है और यहां पर यह मुझे पता है कि यार मैंने हैलो लिखना था हीलो लिखा गया और उसके बाद नुमाण के भी स्वेलिंग जो है वह गलत है अब मैं इस चीजो अडिट करना चातë हूँ मैं सिंप्सिक्री को एडिट करूंगा उसके यहां मैं लिखता हूं ठीक है और इसे वह टिक बाग करता हो और उसके बाद नीचे वाले को भी जो है वो मैं प्रेस करूँगा ठीक है यहाँ पर जो है वो प्रेस करके रखोंगा मैं यह और यहाँ पर एडिट करता हो ठीक है और यहाँ पर वापिस जो है वो नमान लिखता हो और टिक कर देता हो ठीक है और यहाँ प बंदे का जिसका आप जो ए यह message वेडिट करके बेज रहे हो उसका व्ट सैप I have update ऑप डेड़ ना हो यानिके हो अगर हगा क्या अगर रा क्या जिससे आपने करके message पिज़ ए अगर उसका वट सैप अपडेट नहीं होगा तो उसे आपका edit table message जो है वो show नहीं होगा ठीक है आगे edit लिखा नहीं आएगा ठीक है उसे simply होगा कि यार इसने अभी-अभी message जो है वो भेज़े ठीक है उसे पता ही नहीं चलेगा कि edit होगा है लेकिन अगर तो भाया जी उसने update किया होगा है तो उसे जो है उसे भी नजर आजे करेगा कि आपने यह message जो है वो edit करके वापिस भेज़े ठीक है यह बस चोटा सा मसला है अदर्वाइस कोई भी problem नहीं मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप अपने WhatsApp के messages को अब edit कर सकते हैं तो ऐसे में अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करो हो सब्सक्राइब करें अगर आप होड़ी चैनल को फर्स टाइम देखा तो डूंप फोगेट यह सब्सक्राइब होड़ी चैनल नहीं वीडियो में अब तक ले चाहता है आप सब लोगों से इजाज़त गोडब्लेस